नमस्कार, The News में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ कमलेश्वरी साहू। तो चलिए बढ़ते हैं खबरों की ओर। भारतीय महिला वनडे टीम की कप्तान मिताली राज ने वर्ल्ड कप 2022 के बाद संन्यास लेने के संकेत दिए हैं। उन्होंने शनिवार को इशारों इशारों में कहा कि न्यूजीलैंड में 2022 में होने वाला 50 ओवर का वर्ल्ड कप उनके 23 साल के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट करियर का आखिरी टूर्नामेंट हो सकता है। अड़तीस साल की मिताली ने कहा कि मैं जानती हूं कि हम मुश्किल दौर से गुजर रहे हैं, लेकिन मैंने अपनी फिटनेस पर काम करने के लिए काफ़ी कुछ किया है। वैसे भी मेरी उम्र कम नहीं हो रही है, बल्कि मेरी उम्र बढ़ती जा रही है। मैं फिटनेस की अहमियत जानती हूँ। भारत की सबसे बेहतरीन महिला क्रिकेटर ने एक बुक के वर्चुअल लॉन्च के दौरान कहा कि मुझे इंटरनेशनल क्रिकेट में 21 साल हो चुके हैं और मैं जानती हूँ कि 2022 मेरा संन्यास का साल हो सकता है। पिछला साल मेरे इंटरनेशनल क्रिकेट में 20 साल के बराबर है। मिताली एकमात्र महिला बल्लेबाज हैं जिनके नाम वनडे में 7000 से ज़्यादा रन हैं। वर्ल्ड कप से पहले भारतीय महिला टीम को चार द्विपक्षीय श्रृंखलाएं खेलनी हैं। इनमें इंग्लैंड, ऑस्ट्रेलिया और न्यूजीलैंड का विदेशी दौरा और फिर इसी के बीच वेस्ट इंडीज के खिलाफ घरेलू श्रृंखला शामिल है। उन्होंने कहा कि अब से हर दौरा बतौर बल्लेबाज के लिए मेरे लिए अहम है और साथ ही मुझे वर्ल्ड कप के लिए टीम की तैयारी करनी है और उन्हें एकजुट करना है। मिताली ने कहा कि टीम में लड़कियों को देखकर मैं काफ़ी सकारात्मक हूँ। वे जिस तरह से इस समय सीमित सुविधाओं के साथ काम कर रही हैं, उनका ध्यान और उत्साह आने वाले श्रृंखला पर लगा है। उन्होंने स्वीकार किया कि तेज गेंदबाजी ऐसा विभाग है जिसे सुधारने की जरूरत है और इसमें भविष्य के लिए एक पुल बनाने की जरूरत है, क्योंकि झूलन गोस्वामी भी अपने करियर के अंत की ओर है। मिताली ने कहा कि हमें निश्चित रूप से कुछ खिलाड़ियों को तलाशना होगा और न्यूजीलैंड के लिए तैयार करना होगा। साथ ही गावस्कर ने कहा कि मैं खिलाड़ी लड़कियों से चाहूंगा कि वे नीचे देखने के बजाय प्रतिद्वंदी की आंखों में घूर कर देखें। मुझे लगता है कि बॉडी लैंग्वेज काफी अहम पहलू है। विराट कोहली को देखा, वह प्रतिद्वंदी को घूरता है और फिर पूरी टीम ऐसा ही करती है। अब आगे देखना होगा कि न्यूजीलैंड दौरे तक भारत को नई महिला टीम मिल पाती है भी या नहीं। तब तक के लिए बने रहिए The News के साथ। नमस्कार।